Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों आज मैं hockey से रिलेटेड चाहे मेजरमेंट हो, रूल्स हो एंड उसके अंतर्राष्ट्रीय संगठन हो, सभी से रिलेटेड वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं बताने वाली हूँ। दोस्तों कम से कम 128 29 क्वेश्चंस होंगे, उसमें से तीन चार पार्ट में मैं बताऊंगी। और दोस्तों एथलेटिक्स से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हैं, चार पांच वीडियो में मैंने पूरा टोटल क्वेश्चंस को बता दिया है, उससे बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं आ सकता। तो दोस्तों यदि आप physical education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है एंड हंड्रेड से ज्यादा वीडियो प्रीवियस ईयर MCQs क्वेश्चन के प्रैक्टिस कराया गया है। और दोस्तों चैप्टर वाइज MCQs का प्रैक्टिस भी कराया गया है। बेहतरीन तरह तैयारी के लिए मेरे चैनल पे जुड़ जाइए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। दोस्तों चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन है कि hockey वर्ल्ड कप कब से शुरू हुआ? तो hockey वर्ल्ड कप 1971 बार्सिलोना स्पेन में शुरू हुआ एंड पुरुष वर्ल्ड कप का, पुरुष hockey वर्ल्ड कप का 1971 बार्सिलोना स्पेन, ये ध्यान में रखिएगा। और यह और महिला hockey वर्ल्ड कप 1974 मेंडलियू फ्रांस में शुरू हुआ था। पुरुष hockey वर्ल्ड कप की बात करें तो 1971 बार्सिलोना स्पेन में शुरू हुआ था और इसके विजेता था उस समय पाकिस्तान। एंड दोस्तों 2022 2023 में अगला hockey वर्ल्ड कप पुरुषों का होने वाला है 23 जनवरी से 29 जनवरी 2023 को भुवनेश्वर कलिंगा स्टेडियम स्टेडियम में। नेक्स्ट दोस्तों फीह एफ आई एच का फुल फॉर्म क्या है? इसका फुल फॉर्म है international federation hockey. Next question है इंटरनेशनल hockey फेडरेशन यानी फीह की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना 1924 में ब्रुसेल्स बेल्जियम में हुआ, जिसका हेडक्वार्टर लुसाने स्विट्जरलैंड में है। एंड वर्तमान सदस्य एक सौ उन्नीस सदस्य हैं दोस्तों। आप वर्तमान अध्यक्ष नरेंद्र ध्रुव बत्रा जी हैं, वो भारत के हैं। नेक्स्ट है दोस्तों आईएचएफ का फुल फॉर्म क्या है? आईएचएफ का फुल फॉर्म है इंडियन hockey फेडरेशन। क्या है? Indian hockey federation. Next है दोस्तों आईएचएफ की स्थापना कब हुई थी? आईएचएफ यानी कि इंडियन hockey फेडरेशन की स्थापना 1925 में हुआ था। ठीक है, 1925 में नई दिल्ली में हुआ था, जिसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। ठीक है, प्रथम अध्यक्ष कर्नल ब्रूस टर्नवाल थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि आईएचएफ की स्थापना किस शहर में हुआ था? तो दिल्ली में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? दिल्ली में हुआ था। नेक्स्ट है दोस्तों, भारत ने पहली बार ओलंपिक में कब फील्ड hockey की टीम भेजी थी? तो भारत ने पहली बार ओलंपिक में भेजा था 1928 एम्स्टर्डम हॉलैंड ओलंपिक में सबसे पहली बार अपना टीम भेजा था। और दोस्तों 1928 से लेकर 1980 मास्को रूस तक वे लगातार स्वर्ण पदक जीता, जिसमें से अभी तक में hockey में भारत देश ने ओलंपिक में आठ स्वर्ण, एक रजत, तीन कांस्य पदक जीता है, जिसमें से आठ स्वर्ण पदक 1928, 32, 48, बावन, छप्पन, चौसठ, अस्सी में जीता है। एंड एक रजत पदक उन्होंने 1960 रोम ओलंपिक में जीता है। एंड तीन कांस्य पदक उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको ओलंपिक और उन्नीस सौ बहत्तर में और 2020 टोक्यो जापान ओलंपिक में जीता है। यानी कि आठ स्वर्ण, एक रजत, तीन कांस्य पदक, यानी कि अभी तक ओलंपिक में hockey में कुल बारह पदक जीते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों कि जालंधर के किस स्थान से सबसे ज्यादा hockey खिलाड़ी राष्ट्रीय टीम के लिए चुने जाते हैं? तो किस स्थान से चुने जाते हैं दोस्तों? तो संसारपुर से। नेक्स्ट है, भारत ने ओलंपिक hockey में अब तक कुल कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो कुल कितने स्वर्ण पदक की बात करेगा दोस्तों तो आठ स्वर्ण पदक भारत ने ओलंपिक में जीता है और कुल पदकों की बात करेगा तो बारह हो जाएगा। कुल पदकों की बात करेगा तो आठ स्वर्ण, एक रजत, तीन कांस्य, यानी बारह पदक हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, भारत ने लगातार hockey में कितने गोल्ड मेडल जीते? तो लगातार इन्होंने छह गोल्ड मेडल जीते हैं। जैसे कि ये 1928 से शुरू किया है, जैसे कि 1928, बावन, छत्तीस, अड़तालीस, बावन, ठीक है, अट्ठाईस, बत्तीस, छत्तीस, अड़तालीस, बावन, एक छह गोल्ड मेडल लगातार जीता है। उसके बाद साठ में इन्होंने रजत पदक जीता था। उसके बाद फिर से छप्पन, चौसठ, अस्सी में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता। नेक्स्ट दोस्तों, भारत ने hockey विश्व कप टूर्नामेंट में को कितने बार जीता है? तो दोस्तों भारत ने hockey विश्व कप टूर्नामेंट में केवल एक बार जीता है, वो भी 1975 में। कब जीता है? 1975 में जीता है। ऑस्ट्रेलिया और नीदर, जबकि ऑस्ट्रेलिया और नीदरलैंड ने तीन बार जीता है, तीन तीन बार जीता है एंड जर्मनी दो बार जीता है। जैसा कि hockey, hockey विश्व कप जो है 2018 में भारत में आयोजित होगा, आयोजित हुआ था, जिसका विजय, जिसे विजय प्राप्त किया था बेल्जियम ने। 2018 में भुवनेश्वर में हुआ था। 2023 में आपका होगा 13 जनवरी से 29 जनवरी भुवनेश्वर कलिंगा स्टेडियम में।
जिसमें दोस्तों ऑस्ट्रेलिया तीन बार कब कब जीता था? उन्नीस सौ छियासी लंदन इंग्लैंड में, 2010 नई दिल्ली भारत में, 2014 हेग नीदरलैंड में। एंड नीदरलैंड ने तीन बार कब कब जीता था? उन्नीस सौ तिहत्तर आमस्टलवेन नीदरलैंड में एंड उन्नीस सौ नब्बे में लाहौर पाकिस्तान में और उन्नीस सौ अंठानवे में नीदरलैंड में ही जीता था। और जर्मनी दो बार जीता है, 2002 कुआलालंपुर मलेशिया में और 2006 मोनचेन ग्लाइवाच जर्मनी में ही जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैसे कि आप समझ गए कि भारत ने hockey विश्व कप ओनली एक बार जीता है 1975 में। नेक्स्ट है, महिला hockey विश्व कप कब प्रारंभ हुआ? तो महिला hockey विश्व कप उन्नीस सौ चौहत्तर मेंडलिव फ्रांस में प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट है दोस्तों, hockey खेल का कितने मिनट होता है? तो hockey खेल कितने मिनट का होता है दोस्तों? जैसा कि नए रूल के हिसाब से साठ मिनट का होता है। कितने मिनट का होता है? पंद्रह पंद्रह मिनट के चार क्वार्टर्स होते हैं, पंद्रह दो पंद्रह पाँच पंद्रह दो पंद्रह, यानी पाँच मिनट का आपका मध्यांतर होता है और पंद्रह पंद्रह मिनट के चार क्वार्टर होते हैं, यानी पंद्रह चौका साठ मिनट का होता है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, hockey में किस समय मैच के दौरान खिलाड़ी नहीं बदल सकते हैं? तो पेनाल्टी कॉर्नर के समय। कब नहीं बदल सकते हैं? पेनाल्टी कॉर्नर के समय मैच के दौरान खिलाड़ी नहीं बदला जा सकता। नेक्स्ट है दोस्तों, hockey में जो सब्स्टिट्यूट होता है उसको हम क्या कहा जाता है? तो उसको हम क्या कहते हैं? रोलिंग सब्स्टिट्यूशन। क्या कहते हैं? Rolling substitute. नेक्स्ट है, hockey में शूटिंग सर्कल किस आकार का होता है दोस्तों? तो hockey में शूटिंग सर्कल डी के आकार का होता है। और यह शूटिंग सर्कल यानी डी जो होता है कितने का होता है? सोलह यार्ड यानी सोलह गज का शूटिंग सर्कल होता है, यानी कि मीटर में चौदह दशमलव छह तीन मीटर का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि hockey मैच में रेफरी की संख्या कितनी होती है? तो hockey मैच में दो रेफरी होते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, hockey में गोल करने का जो क्षेत्र निर्धारित होता है उसको क्या कहा जाता है? तो उसको हम शूटिंग सर्कल कहते हैं। नेक्स्ट है, लेडी रतन टाटा ट्रॉफी व सिंधिया गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? तो लेडी रतन टाटा और सिंधिया गोल्ड कप दोनों hockey से संबंधित है। नेक्स्ट है, hockey मैदान की लंबाई और चौड़ाई कितनी होती है दोस्तों? तो इसकी लंबाई होती है सौ यार्ड और चौड़ाई होती है साठ यार्ड यानी गज। मीटर में कहेंगे तो इक्यानवे दशमलव चार जीरो मीटर लंबाई और चौड़ाई पचपन मीटर। नेक्स्ट है दोस्तों, hockey मैदान की लाइन की मोटाई कितनी होती है? तो साढ़े सात सेंटीमीटर यानी कि तीन इंच होती है दोस्तों। और वहीं पे फुटबॉल जो होता है सबसे मोटा उसका लाइन होता है, जैसा कि सात इंच पाँच इंच यानी कि साढ़े बारह सेंटीमीटर, ये ध्यान में रखिएगा।
नेक्स्ट, hockey बॉल का भार कितना होता है? hockey बॉल का भार होता है एक सौ छप्पन से एक सौ तिरसठ ग्राम। जैसा कि दोस्तों क्रिकेट और hockey दोनों का बॉल का भार सेम सेम होता है, बस थोड़ा सा अंतर है दोस्तों बॉल के भार में कि हाँ क्रिकेट का पूछेगा तो एक सौ पचपन दशमलव नौ से एक सौ तिरसठ और hockey का पूछेगा तो एक सौ छप्पन से एक सौ तिरसठ ग्राम। नेक्स्ट, hockey गोल पोस्ट की चौड़ाई कितनी होती है? तो hockey गोल पोस्ट की चौड़ाई जो है वह चार गज यानी कि बारह फीट, जिसको तीन दशमलव छह छह मीटर होगा। अगर गज में पूछेगा तो चार गज, यदि फीट में पूछेगा तो बारह फीट, और यदि मीटर में पूछेगा तो तीन दशमलव छह छह होगा hockey गोल पोस्ट की चौड़ाई। नेक्स्ट है, hockey गोल पोस्ट की ऊंचाई कितनी होती है? तो ये सात फीट होता है यानी कि दो दशमलव एक चार मीटर। नेक्स्ट है, अजलन शाह कप व इंदिरा गांधी गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? तो यह hockey से संबंधित है दोस्तों। यहाँ पे आपको ये ध्यान में रखना है कि इंदिरा गांधी गोल्ड कप कहेगा तो hockey का, और इंदिरा गांधी गोल्ड ट्रॉफी बोलेगा, ट्रॉफी शब्द लग जाएगा तो वो फुटबॉल का हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, मेजर ध्यानचंद स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? तो मेजर ध्यानचंद स्टेडियम कहाँ पे स्थित है दोस्तों? तो यह है दिल्ली में। नेक्स्ट है, केडी सिंह बाबू स्टेडियम कहाँ पे स्थित है? तो केडी सिंह बाबू स्टेडियम स्थित है लखनऊ में। नेक्स्ट है, राजीव गांधी खेल रत्न निम्न में से किसको hockey में दिया गया है? तो इसमें से किसको दिया गया है दोस्तों? तो धनराज पिल्लई को दिया गया है। नेक्स्ट है दोस्तों, पेनाल्टी कॉर्नर के समय डिफेंडर टीम के कितने खिलाड़ी डी यानी शूटिंग सर्कल के अंदर रह सकते हैं जब पेनाल्टी कॉर्नर दिया गया है तब? तो उस समय जो डिफेंडर यानी अपोजिट खिलाड़ी होंगे वो ओनली पांच खिलाड़ी रह सकते हैं। ठीक है, कितने खिलाड़ी रह सकते हैं? पांच खिलाड़ी डी के अंदर रह सकते हैं। नेक्स्ट है, पेनाल्टी कॉर्नर के समय अटैकर टीम के कितने खिलाड़ी शूटिंग सर्कल से बाहर खड़े हो सकते हैं? तो सभी खिलाड़ी खड़े हो सकते हैं। ठीक है, जब शूटिंग सर्कल दिया जा रहा है, पेनाल्टी कॉर्नर दिया जा रहा है, तो जो डिफेंडर टीम के खिलाड़ी होंगे पांच खिलाड़ी गोल के अंदर होंगे यानी कि डी के अंदर, और सभी जो अटैकर अटैकर टीम के खिलाड़ी होंगे वो सभी खिलाड़ी सर्कल के बाहर खड़े हो सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, फ्री हिट लेते समय डिफेंडर प्लेयर को मिनिमम कितनी दूरी पर खड़े रहना चाहिए? तो मिनिमम पांच गज की दूरी पर खड़े होना चाहिए फ्री हिट लेते समय। कितने गज की दूरी पर? पांच गज की दूरी पर खड़े होना चाहिए फ्री हिट लेते समय।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि सभी क्वेश्चन आपको समझ में आए होंगे। दोस्तों इतना सारा क्वेश्चन है तो ही वीडियो में आपको लाना अच्छा नहीं होगा, क्योंकि आप भी थक जाएंगे या आपको बोरियत महसूस होने लगेगा, इसलिए मैं तीस तीस बत्तीस बत्तीस क्वेश्चंस का ही सीरीज बना रही हूँ। जैसा कि आपका जो भी ओपिनियन होगा मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा, क्योंकि जैसा आपका ओपिनियन होगा वैसे ही मैं करूंगी। यदि आप कहेंगे कि ज़्यादा क्वेश्चन दीजिए एक वीडियो में तो ज़्यादा क्वेश्चन दूंगी, कम क्वेश्चन कहेंगे तो कम क्वेश्चन दूंगी, जैसा आपको अच्छा लगे। तो दोस्तों बने रहिए मेरे चैनल पे। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइए, और फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।